Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आज की video में मैं आपको एक ऐसी सलवार सिखाऊंगा जो कि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है। इस सलवार की जो सबसे बड़ी विशेषता है वो ये है, इसे आप टी शर्ट के साथ भी पहन सकते हो, इसे आप कुर्ती के साथ भी पहन सकते हो और इसे आप एक लोअर की तरह भी यूज़ कर सकते हो, इसे आप नाइट में भी पहन सकते हो, यानी एक जैसे नाइट लोअर होता है, इसे आप पैंट प्लाजो की तरह भी पहन सकते हो। बहुत आसानी से ये सलवार बन भी जाती है। और दोस्तों, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ, अगर आप सिलाई का शौक़ रखते हो, सिलाई की बारीकियाँ सीखना चाहते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो, तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पे कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज की video और सीख लेते हैं कुछ नया। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, ये मेरे पास सलवार के जो कपड़ा है, टोटल ये जो कपड़ा मैंने लिया है, इसको मैंने लिया है सवा दो मीटर कपड़ा। इसको मैंने इस प्रकार से डबल बिछा रखा है। लेकिन दोस्तों, जिस तरह की मैं सलवार आपको आज की video में सिखा रहा हूँ, उसके लिए अगर आपके पास प्लेन कपड़ा है या फिर लाइनिंग वाला कपड़ा है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपके पास कोई ऐसा कपड़ा है, जैसा कि आप देखते हो मेरे पास ये जो कपड़ा है इसमें क्या प्रिंट है और उसका जो प्रिंट भी इस तरह से है कि इसके जो फ्लावर है सारे ऊपर आ रहे हैं, तो ऐसी आपको गलती ना हो कि एक तरफ के जो फ्लावर है नीचे आए और एक तरफ के फ्लावर ऊपर आए। उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले कपड़े को डबल बिछा लेना है और इस कपड़े को ये जैसे फोल्ड वाली जगह है यहाँ से इसको काट के अलग कर लेना है। कपड़े को अलग करने के बाद फ्रेंड्स, अब आपको क्या करना है, अब जैसे कि ये कपड़ा है, ठीक है, एक कपड़े को रखता हूँ मैं साइड में और एक कपड़ा ये है मेरे पास, टोटल सवा दो मीटर कपड़ा था। और अब इस कपड़े को आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है। फोल्ड करते समय इस चीज़ का ध्यान रखना है, आप उल्टा और सीधा देख लें, सीधा वाला हिस्सा हमेशा आपका अंदर की तरफ होना चाहिए। इस कपड़े को आपने इस प्रकार से फोल्ड कर लेना है, यानी कि जो किनारी वाले हिस्से हैं वो आपको उस तरफ रखने हैं। अच्छी तरह से सेट करने के बाद इसके ऊपर आपको दूसरा कपड़ा भी रख लेना है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए कपड़े को मैंने इस प्रकार से बिछा लिया है और बिछाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए जो किनारी वाले हिस्से हैं वो रखने हैं आपको उस तरफ और बंद वाला भाग आपको अपनी तरफ रखना है। अब फ्रेंड्स, जब भी हम सलवार बनाते हैं तो सलवार को बनाते समय हमें केवल तीन ही मेजरमेंट की ज़रूरत पड़ती है। पहला हो गया लंबाई, दूसरा हो गया इसका हिप साइज और तीसरा हो गया मोहरी, यानी कि जो बॉटम कितना रखना है। तो इस तरह के सलवार बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, कपड़े को ऐसे बिछाने के बाद सबसे पहले आपको नीचे एक निशान लगाना है। ये निशान लगाना है आपको दो इंच पर, ये देखें दो इंच पर सीधा एक निशान लगा लेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स इसका जो पोंचे का जो कपड़ा है हम अलग से यूज़ नहीं करेंगे, इसी में हम पोंचे बना लेंगे। तो दो इंच आपको नीचे के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है। इसके बाद बात करेंगे इसकी लंबाई की, लंबाई इसकी अड़तीस है, तो इस निशान से आपको अड़तीस इंच पे एक सीधा निशान लगाना है। ये देखिए ये इसकी अड़तीस इंच लंबाई हो गई। तो इस निशान को बिल्कुल सीधा अपने स्केल से खींच लेना है इस तरह से। अड़तीस इंच इसकी लंबाई हो गई। और ऊपर फोल्ड करने के लिए एक्स्ट्रा जो हमारा नेफे का कपड़ा होता है, जिसे हम नेफा बोलते हैं या फिर एक्स्ट्रा मार्जिन बोल सकते हो, इसमें आपको दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो दो इंच इस प्रकार से सीधा एक निशान आपको लगा लेना है। कुल मिला के फ्रेंड्स बात यह है कि टोटल लंबाई है जैसे यहाँ से लेकर यहाँ तक अड़तीस इंच ये हो गई, दो इंच आपको ऊपर लेना है और दो इंच आपको लेना है नीचे।
इसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे इसके क्रोच एरिया यानी कि इसके आसन की। आसन निकालने का क्या फार्मूला है? जनरली तौर पे तो दोस्तों वैसे सलवार का जो आसन होता है चौदह, पंद्रह या सोलह ही होता है, इससे ज़्यादा किसी का नहीं होता। लेकिन फिर भी एक फार्मूला होता है जिस फार्मूले से हमने आसन निकालना होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। हिप साइज़ की ज़रूरत केवल इसीलिए पड़ती है ताकि हम किसी भी साइज़ का जो है क्रोच एरिया या फिर आसन निकाल सकें। तो इसका हिप साइज़ छत्तीस है। तो सलवार का जो आसन होता है थोड़ा बड़ा होता है, नॉर्मल पैंट या फिर प्लाजो से आसन थोड़ा बड़ा ही होता है ताकि सलवार पहनने में कंफर्टेबल रहे। छत्तीस इंच इसका हिप साइज़ है। छत्तीस का आपको करना है एक चौथाई, छत्तीस का आधा होता है अट्ठारह और अट्ठारह का आधा होता है नौ, नौ चौक छत्तीस। तो ये जो लंबाई वाली जगह है यहाँ से आपको निशान लगाना है नौ इंच पे नौ चौक छत्तीस और इसके अलावा पाँच इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है। तो कुल मिला के कितना हो गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका जो क्रोच एरिया हो गया वो हो गया चौदह इंच। बस इस फार्मूले को आपने याद रखना है। जब भी आपने कोई ऐसी सलवार बनानी है जिसमें बेल्ट ना हो तो उसका आसन आप इस प्रकार से निकाल सकते हो। चौदह इंच इसका आसन हो गया। आसन को निकालने के बाद फ्रेंड्स अब जो इसमें अगला काम करना है वो करना है आपको ये, ये जो किनारे वाली जगह है यहाँ से आपको एक निशान लगाना है तीन इंच पर। ये देखें, इस निशान को नीचे भी लेकर आए इस प्रकार से और सीधा आपस में मिला दें। दोस्तों ये जो मैंने तीन इंच कम किया है इसको कम करने का जो कारण है दोस्तों, क्योंकि वो है इसमें यहाँ पर हमने देनी है गोलाई। ये देखें, इस जगह से आपको देनी है गोलाई इस प्रकार से। क्रोच एरिया के लिए गोलाई देने के लिए यहाँ से आपको तीन इंच कम करना पड़ेगा। उसके बाद नीचे आते हैं मोहरी पर। इसकी दोस्तों जो मोहरी है वो है चौदह और चौदह का आधा कितना होता है सात, सात दूनी चौदह और एक इंच इसमें आप एक्स्ट्रा ले लें। ये देखें क्योंकि मार्जिन के लिए इस प्रकार से यहाँ पर एक निशान लगा दें। अब इस निशान को आपने जाके मिलाना है इस वाले निशान से इस प्रकार से। ये देखें, इस शेप पट्टी को रखा मैंने और इस निशान को जाकर आपने इस निशान के साथ इस प्रकार से मिलाना है। ये देखें, बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, ये जो निशान है बिल्कुल सीधा इस प्रकार से इसको नहीं लेके आना। अगर आप इसे इस प्रकार से लेकर आओगे तो इसके जब मोहरी बनाओगे तो यहाँ पर कपड़ा आपका कम हो जाएगा। इस लंबाई वाले निशान से इसको आपने थोड़ा सा इस प्रकार से क्रॉस में निशान को लगाना है। अब फ्रेंड्स इस प्रकार से जो एक नॉर्मल सलवार है उसकी मैंने मार्किंग कर ली है। इसको कटिंग मैं करके आपको दिखाता हूँ और कटिंग करने के बाद किस प्रकार से इसको बनाना है वो भी मैं आपको बताऊँगा। पहले इसकी हम कटिंग कर लेते हैं, देखें। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसकी जो कटिंग है वो मैंने कर ली है। कटिंग करने के बाद इस सलवार का जो लुक है कुछ आपको इस प्रकार से नज़र आएगा। ये देखिए, ये इसका उल्टा वाला हिस्सा है। अब फ्रेंड्स सबसे पहले आपको क्या करना है, अब मैं आपको ये भी क्लियर कर देता हूँ कि ये जो निशान मैंने क्रॉस में क्यों लगाया है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ से ये हमारे हमने लिया है दो इंच एक्स्ट्रा। तो जब हम इसको इस प्रकार से अंदर तक फोल्ड करेंगे तो ये देखिए आराम से कपड़ा इसके साथ कवर हो जाएगा, यहाँ से कपड़ा आपका छोटा नहीं रहेगा। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लेनी है डेढ़ इंच चौड़ी बुकरम की पट्टी। आप बुकरम भी यूज़ कर सकते हो, आप पेस्टिंग भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि दो इंच यहाँ से मैंने एक्स्ट्रा लिया है। डेढ़ इंच की हो जाएगी बुकरम की पट्टी और आधा इंच का जो कपड़ा है उसके साथ ऐसे कैसे फोल्ड हो जाएगा, तो उसका जो पोंचा ऐसे कैसे यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, वो मैं आपको करके दिखाता हूँ।
तो दोस्तों ये देखिए पोंचे इसके कैसे बनाने, ये जो निशान है ये है दो इंच का। इस दो इंच वाले निशान के ऊपर आपको रखनी है बुकरम इस प्रकार से, ये देखें। और ये जो बाकी का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको आपने ऐसे कैसे पकड़ के फोल्ड करना है, ये देखें। दोस्तों ये सिलाई लगाने के बाद, ठीक है, अब इसमें जो अगला काम आपको क्या करना है ये देखें। ये जो बुकरम है इस कपड़े के साथ अटैच तो हो ही गई है, अब इसे आपने ऐसे कैसे पकड़ना है, ये देखिए अंदर की तरफ इसे फोल्ड करना है। और अब इस बुकरम के ऊपर आपको लगा लेनी है सिलाई। आपके पोंचे के लिए आपको अलग से कपड़ा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी में आपका जो पोंचे बन जाएंगे। ये एक सिलाई मैंने लगा ली है। बाकी जैसे हम नॉर्मल पोंचे बनाते हैं उसी प्रकार से इसमें आपको ये बाकी सारी सिलाई लगा लेनी है। अगर आप इसमें डिज़ाइन बनाना चाहते हो आप अपनी चॉइस का कोई सा डिज़ाइन बना सकते हो। अगर सीधी सिलाई लगाना चाहते हो, डिज़ाइन नहीं बनाना चाहते तो सीधी सिलाई भी लगा सकते हो। अभी इसके अंदर केवल मैंने दो ही सिलाई लगाई हैं। तो दोस्तों बाकी मैंने आपको बता दिया पोंचे इसके नॉर्मल आप चाहो नॉर्मल रख सकते हो, डिज़ाइन बनाना चाहो तो इसमें डिज़ाइन भी बना सकते हो। तो आप देख सकते हो इसके मैंने नॉर्मल बिल्कुल पोंचे बनाए, कोई डिज़ाइन नहीं बनाया, बिल्कुल सीधी सीधी मैंने इसमें सिलाई लगाई है। इसी प्रकार से मैंने दूसरा वाला जो पार्ट है उसको भी कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, ये इसका सीधा हिस्सा है, सलवार को आपने इस प्रकार से कर लेना है, ये देखें, यानी कि जो उल्टा वाला हिस्सा है आपको इस प्रकार से रखना है। ये देखें, ये सलवार का एक पल्ला हो गया इस प्रकार से, ठीक है। अब बिल्कुल इसके सामने आपको इसका जो दूसरा पल्ला है उसको भी इसी के सामने इस प्रकार से रख लेना है, ये देखें इसके सामने इस प्रकार से रख लें, बिल्कुल इधर से बराबर करते हुए, ये देखें। अब आपको जो अगला काम करना है बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है। आपको लगानी है दोस्तों एक सिलाई। वो सिलाई कौन सी लगानी है, ये देखें यहाँ से आप जो भी आपकी मोहरी है, जैसे कि इस सलवार की जो मोहरी है वो है इसकी चौदह इंच, तो चौदह इंच पे आपको निशान लगाना है इस प्रकार से, देखें सात दूनी चौदह, ठीक है। तो जहाँ पर भी आपका चौदह इंच आ रहा है उस जगह पे निशान लगा लें। ये देखिए मैंने निशान लगा दिया है और इस निशान को आपने इस प्रकार से ले जाते हुए ऊपर तक लेकर आना है, ये देखिए इस तरह से। और इस सिलाई को आपने कहाँ तक लगाना है, इस सिलाई को आपने इस प्रकार से लगाना है। और इसी तरह से इस तरफ भी आपको जो है सिलाई लगा लेनी है। ये सिलाई लगाने के बाद इसका आगे का काम बताऊंगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए जो इसे बोलते हैं गिदरी की सिलाई, जो कि मैंने लगा ली है। गिदरी की सिलाई लगाने के बाद अब ये दोनों पल्ले आमने सामने, अब देखिए एक पल्ला ये उठा लें और एक पल्ला आप ये उठा लें और इन दोनों ही पल्लों को आपस में इस प्रकार से पकड़ें और यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। बिल्कुल ऊपर से सिलाई लगानी है और ये सिलाई बिल्कुल आपकी जो है ये क्रोच एरिया को मिलाते हुए इस सिलाई को आपने ये देखे जैसे जैसे इसको मैं पकड़ रहा हूँ एक छोर से सिलाई स्टार्ट होगी और दूसरे छोर पे ये सिलाई आपकी कंप्लीट हो जाएगी और इस तरीके से आपका जो आसन है बिल्कुल बराबर जुड़ जाएगा। ये सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ।
दोस्तों क्रोच एरिया की जो सिलाई है आप देख सकते हो बहुत आसान तरीके से मैंने लगा ली है। क्रोच एरिया की सिलाई लगाने के बाद अब देखें इसमें जो ऊपर ये पोर्शन आप देख रहे हो, इसको ये जो निशान आपको दिख रहा होगा यह है दो इंच का निशान। तो आपको इसे दो इंच यहाँ से फोल्ड करना है। फोल्ड करते समय दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जैसे कि मैं यहाँ से सिलाई अगर स्टार्ट करता हूँ, चाहे यहाँ से करूँ या फिर थोड़ी दूर से इसकी सिलाई स्टार्ट करता हूँ, तो सिलाई स्टार्ट करते समय आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है। देखें मैं यहाँ से इसकी सिलाई स्टार्ट करूँगा इस जगह से, ये निशान से, लेकिन इस सिलाई को मैं यहाँ पर लाके ख़त्म नहीं करूँगा। इस सिलाई को मैं लगभग दो इंच पहले ही ख़त्म कर दूंगा। बीच में मैंने इसमें थोड़ा सा गैप रखना है, वो गैप रखना है इसमें मैंने लास्टिक को लगाने के लिए। तो दोस्तों पहले इसको फोल्ड कर लेते हैं, उसके बाद इसमें मैं आपको बताता हूँ कैसे लास्टिक को डालना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये है सलवार का ऊपर वाला पार्ट जिसमें मैंने ये सिलाई लगाई है, क्योंकि दोस्तों इसमें हमने लगानी है ऊपर इसमें लास्टिक, और लास्टिक लगाने के लिए यहाँ पर मैंने थोड़ी सी जगह छोड़ी है। ये जगह छोड़ने का जो कारण है क्योंकि इसके अंदर हमने इस जगह से लास्टिक को आर पार करना है, लास्टिक को पिरोना है। अब इसमें दोस्तों लास्टिक लगाने के लिए जो सबसे मेन चीज़ होती है वो होती है कमर। तो फ्रेंड्स ये जो मैं सलवार बना रहा हूँ इसकी जो कमर है वो है चौंतीस इंच। तो जब भी आपने किसी ऐसी कोई सलवार, पैंट, प्लाजो कुछ भी बनाना है जिसमें पूरे में लास्टिक लगानी हो, तो जो भी कमर का नाप होता है, जैसे इसकी कमर चौंतीस है तो इसमें से आपको चार इंच लास्टिक कम लेनी होती है। किस प्रकार से लेनी है देखें, ये मेरे पास लास्टिक है, कमर है टोटल कितनी, कमर है चौंतीस, ये देखिए, ठीक है। लेकिन आपको चार इंच कम करनी, चार इंच कम करेंगे तो कितनी हो गया, ये हो गया तीस इंच। तो इस जगह से आपको इसको कट कर लेना, ये देखें। अब फ्रेंड्स ये जो है लास्टिक, इस लास्टिक को इसके अंदर हमने इसमें आर पार करना है, जो कि बहुत आसानी से हो भी जाएगा। कैसे होगा ये देखिए, इसके लिए आपको लेना है एक सेफ्टी पिन। इस सेफ्टी पिन को आपने इस प्रकार से इसमें डालना है और ये जो मैंने जगह छोड़ी थी ये वाली, इस जगह से आपको एक छोर से इस लास्टिक को डालना है सेफ्टी पिन से इसके अंदर, ये देखें इस तरह से, और दूसरे छोर से इसको निकाल लेना है। ये देखिए इसके अंदर सेफ्टी पिन की मदद से बहुत आसानी से चली जाएगी और दूसरा छोर जो इधर से इधर से ये आराम से आपकी बाहर आ जाएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस लास्टिक को मैंने इस छोर से निकाला था और इस छोर से इसको मैंने आर पार कर लिया है। अब ये जो लास्टिक यहाँ से अलग है, इसको आपने इसके ऊपर इस प्रकार से रखना है और सीधी सिलाई लगानी है। सीधी सिलाई लगाने के बाद दोस्तों ये जो लास्टिक अपने आप इसके अंदर चली जाएगी। ये सारा का सारा प्रोसीजर मैं आपको दिखाता हूँ मशीन पर। तो दोस्तों लास्टिक के अंदर ये जोड़ था, इसको मैंने लगा लिया है। जोड़ लगाने के बाद इसको बस थोड़ा सा आप इस प्रकार से खींचेंगे ना ये, तो लास्टिक अपने आप इसके अंदर चली जाएगी। अब लास्टिक इसके अंदर जा चुकी है। अब फ्रेंड्स ये जो खाली जगह थी जो मैंने दो इंच की जगह छोड़ी थी, इसको भी आप कवर कर लें। ये देखें यहाँ से सिलाई लगाएं और इस सिलाई को कंप्लीट कर लें।
तो फ्रेंड्स लास्टिक जो है इसके अंदर कंप्लीट हो चुकी है, बिल्कुल लास्टिक गुम हो गई, कहीं से लास्टिक हमें नज़र नहीं आ रही, लेकिन अभी काम अधूरा है, लास्टिक पूरी तरह से लगी नहीं है। पूरी तरह से लास्टिक लगाने का मेरा मतलब ये है कि दोस्तों ये लास्टिक इसके अंदर हिल रही है, एक जगह इसकी कोई फिक्स नहीं है, तो लास्टिक अपनी जगह हिले नहीं, बिल्कुल फिक्स रहे, उसके लिए आपको क्या करना है, पहले मैं आपको दिखाता हूँ। इसका जो लुक है कुछ इस प्रकार से आपको नज़र आ रहा होगा। अब आपको बिल्कुल सेंटर में किसी भी जगह से आप इसकी सिलाई स्टार्ट कर सकते हो, जैसे कि ये देखें, इसको थोड़ा सा मैं खींच लेता हूँ और ये बिल्कुल सेंटर है इसका, ये यहाँ पर आपको सुई को नीचे करके फंसा लेना है। और ये जो गैदर्स है ना, ये वाली गैदर्स आप देख सकते हो, इस गैदर को आपने इस प्रकार से खींचना है और खींचते हुए पीछे से भी आपको खींचना है, फिर ही आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है और बिल्कुल बीचों बीच आपको लगानी है सिलाई। देखो तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से क्या है, लास्टिक जो है वो अंदर आराम से कंफर्टेबली फिट हो जाएगी और इस प्रकार से आपको सिलाई लगानी है। और फ्रेंड्स इस सिलाई को इसी प्रकार से पूरा आपने कंप्लीट कर लेना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो लास्टिक इसके अंदर मैंने आसानी से लगा ली है। लास्टिक लगाने के बाद सलवार को मैंने सीधा भी कर लिया है और सीधा करने के बाद इसका एक जो फाइनल लुक मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि अभी इसमें मैंने प्रेस नहीं करी है, फिर भी आप इसका लुक देख सकते हो। बिल्कुल ट्राउज़र की तरह ये जो है हमारी सलवार बन चुकी है और पहनने में बहुत ही ज़्यादा ये कंफर्टेबल भी रहेगी। इस सलवार की जो सबसे बड़ी खासियत मैंने आपको बता ही दी है फ्रेंड्स, इसे आप टी शर्ट के साथ भी पहन सकते हो, इसे आप कुर्ती के साथ भी पहन सकते हो। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की video जिसमें मैंने आपको बहुत ही आसान तरीके से एक नई स्टाइल की जो ट्रेंडिंग में सलवार चल रही है उसके बारे में बताया है। अगर आपको आज की video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.